हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है, निफ्टी 50 में भी आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिली है, निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में भी आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिली है और बैंक निफ्टी में भी आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिली है। यहाँ पे काफ़ी चीज़ें क्लियर है। अगर आप देखेंगे बैंक निफ्टी की अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे भी आपको Previous Day High का ब्रेकआउट मिल रहा है। यहाँ पे निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में भी Previous Day High का ब्रेकआउट मिल रहा है और बैंक निफ्टी में भी आपको Previous Day High का ब्रेकआउट मिल रहा है। इसका डिस्कशन हम निफ्टी 50 वाली वीडियो में करेंगे। यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें समझाने की कोशिश करता हूँ। पहली चीज़ हम डिस्कशन करेंगे कि पहली कैंडल में आपको ब्रेकआउट मिला तो क्या यहाँ पे सेटअप एक्टिवेट हो रहा था Previous Day High के ब्रेकआउट वाला, ये डिस्कशन करेंगे। दूसरा डिस्कशन, जब मार्केट वापस आया, मार्केट ने अपने ट्रेडिंग डे लो का भी ब्रेकडाउन दिया और साथ ही साथ अपने Previous Day High का भी ब्रेकडाउन दिया, तो क्या यहाँ पे ये सेटअप एक्टिवेट हो रहे थे कि नहीं, उन सारी चीज़ों का हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे कि किस तरीके से हमें ट्रैप से बचना था या कहाँ पे हमें मार्केट को पकड़ना था। आइए पहले लॉजिक समझते हैं ट्रेड के पीछे का, लेकिन उससे पहले मैं आपको वनडे के टाइम फ्रेम पे कुछ चीज़ें दिखाने की कोशिश करता हूँ। कल मैंने आपको क्या कहा था? कल मैंने आपको ये कहा था कि अगर मार्केट अपने Previous Day High का ब्रेकआउट देके ऊपर चलता है तो मार्केट इस रेंज में फिर से जा सकता है, यानी कि एग्रेसिवली आपको पॉजिटिव साइड पोजीशन नहीं बनानी है। पहला ये डिस्कशन किया गया था। दूसरा डिस्कशन क्या किया गया था, हम सभी जानते हैं अगर कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, ब्रेकडाउन मिलता है तो वो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करने की उसकी पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। यहाँ पे आप साफ-साफ देख सकते हैं जो हमारे लिए सपोर्ट बने हुए थे वहीं पे मार्केट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे ये डिस्कशन हो गया, वापस वहीं पे आते हैं, बाद में डिस्कस करेंगे। ये थोड़ा सा शुरू में इसलिए समझाया क्योंकि ये लॉजिक में काफ़ी मदद करने वाला है जो मैं आपको लॉजिक यहाँ पे एक्सप्लेन करूंगा। आइए अब इस चीज़ को समझते हैं। हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें थी ये, ये क्या है हमारा Previous Day High, ये क्या है हमारा प्रीवियस डे क्लोजिंग था, ये क्या था हमारा प्रीवियस डे लो था। मार्केट ने आपको एक गैप अप ओपनिंग दी, यानी कि मैंने आपको समझाया हुआ है बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, इन चारों चीजों से दूर रहते हैं क्योंकि ये चलती ट्रेन होती है साथ के साथ साइडवेज मार्केट से। तो बात हो रही है हमारी गैप अप ओपनिंग की, तो इसका मतलब हमें पता चल गया कि भाई बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल गई मार्केट में ने, यानी कि एक ट्रेन चलनी शुरू होगी, इस ट्रेन के लिए एक प्लेटफॉर्म का इंतजार करना है। पहली चीज हमें समझ में आ गई, यानी कि कूदते ही मार्केट में नहीं घुसना। ये हमें आइडिया पहले से ही लग जाता है ग्लोबल मार्केट को देख के कि भाई गैप अप ओपनिंग होगी या गैप डाउन ओपनिंग होगी या फिर मार्केट फ्लैट खुलने वाला है। तो यहाँ पे आइडिया था कि गैप अप ओपनिंग होगी, लेकिन इतनी बड़ी गैप अप ओपनिंग आपको दिखाई दे रही है, साथ के साथ मार्केट Previous Day High का ब्रेकआउट भी दे रहा है। तो पहला सवाल यहाँ पे जो ये उठता है कि मार्केट ने Previous Day High का ब्रेकआउट दे दिया, तो क्या इस सेटअप पे काम करना है? जवाब क्या आना चाहिए? नहीं काम करना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमें बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल रही है और बड़ी गैप अप ओपनिंग से हम दूर रहते हैं। पहली चीज यहाँ पे समझ में आ गई, यानी कि एक प्लेटफॉर्म का हम इंतजार करेंगे। तो मार्केट ने यहाँ पे टाइम स्पेंड करना शुरू कर दिया। कहीं ना कहीं ध्यान से देखो, जो थर्ड का डे लो है, मार्केट उस लेवल की रेस्पेक्ट कर रहा है। अगर आप ध्यान से देखेंगे उस लेवल पे मार्केट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, टाइम स्पेंड कर रहा है। अगर यहीं से ही हमें ब्रेकआउट मिल जाता तो यानी कि मार्केट ने प्लेटफॉर्म भी क्रिएट कर दिया और यानी कि ट्रेन रुक भी गई, हमें घुसने का भी टाइम दे दिया। यहीं से ब्रेकआउट मिल जाता तो हम पॉजिटिव साइड पोजीशंस बनाने के बारे में सोच सकते थे। अगला रेजिस्टेंस बनता हमारा ये थर्ड की प्रीवियस डे क्लोजिंग का। यहां तक चीजें समझ में आई। दूसरी चीज, मार्केट ने ऐसा नहीं किया। मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके नीचे की तरफ मोमेंटम दिखाया। अब कहीं ना कहीं मार्केट क्या क्रिएट कर रहा है, हम ये देख रहे हैं कि मार्केट पहले सपोर्ट लेके गया था अपने Previous Day High पे, जो मार्केट में ओपनिंग हुई थी। इसका मतलब हमारा क्या है, हमारा ट्रेडिंग डे लो भी इसी जोन में बना हुआ है। तो मार्केट ने ब्रेकडाउन दे दिया, दोनों का ब्रेकडाउन दे दिया। Previous Day High का भी आपको ब्रेकडाउन मिल रहा है, काफी बेहतरीन सेटअप बन रहा है। ट्रेडिंग डे लो का भी आपको ब्रेकडाउन मिल रहा है, काफी बेहतरीन ये भी आपके लिए सेटअप बन रहा है। देखो, लेकिन यहां एक फॉलोअर कैंडल नहीं बनी। अगर फॉलोअर कैंडल बन जाती तो आपके लिए सपोर्ट बनता प्रीवियस डे क्लोजिंग पे, इसका भी ब्रेकडाउन मिलता तो आपका सपोर्ट बनता प्रीवियस डे लो पे। लेकिन यहाँ पे ब्रेकडाउन तो मिला, लेकिन इसके बाद फॉलोअर कैंडल आपको देखने को नहीं मिली। लेकिन किसी ने अगर फॉलोअर कैंडल नहीं देखी होगी, सीधे ही इसी ब्रेकडाउन पे ट्रेड करने की कोशिश की होगी तो उनके एसएल हिट हुए होंगे। लेकिन किसी ने अगर फॉलोअर कैंडल का इंतजार किया होगा, देखो मार्केट ने काफी बेहतरीन गिरावट भी दिखाई, सेटअप भी बनाया, प्रीवियस डे लो का भी ब्रेकडाउन दिया, ट्रेडिंग डे लो का भी ब्रेकडाउन दिया, लेकिन एक फॉलोअर कैंडल नहीं आई। अगर वो आ जाती तो बहुत ही बेहतरीन सेटअप बन जाता, नीचे सपोर्ट बनने की पॉसिबिलिटी रहती प्रीवियस डे क्लोजिंग पे, और अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिलता तो प्रीवियस डे लो पे। अब मार्केट यहां से भी सपोर्ट लेने लगा, सपोर्ट लेके चल चुका। फिर से अगर आप देखेंगे आपको Previous Day High का मार्केट ने ब्रेकआउट दे दिया। अब मैं आपसे यहाँ पे एक सवाल समझ पूछता हूं, आपको ईमानदारी से जवाब देना है। Previous Day High का मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया तो क्या सेटअप बना? नहीं बना। ठीक है, इस चीज को समझो। दूसरी चीज, आप कहेंगे मोमेंटम तो बहुत ज्यादा पॉजिटिव है, अगर ट्रेड ले लेते बहुत ज्यादा पॉजिटिव चला जाता। कोई बात नहीं, चला जाता तो चला जाता, लेकिन अगर हमारा सेटअप नहीं बन रहा है तो हम ट्रेड नहीं करेंगे। सेटअप क्यों नहीं बन रहा है? क्योंकि हमने क्या यहाँ पे देखा कि हमारा जो ट्रेडिंग डे हाई है वो यहाँ पे है। दूसरी चीज, मार्केट ने यहाँ पे बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड किया है, साथ के साथ यहाँ पे थर्ड का डे लो भी पड़ा हुआ है। इस चीज को आपको समझना पड़ेगा, मार्केट इसकी रेस्पेक्ट कर रहा है, यानी कि हम अगर मोमेंटम मार्केट दिखा रहा है, हम यहां तक स्कैल्पिंग तो कर सकते हैं, लेकिन पोजीशन नहीं बना सकते पॉजिटिव साइड। पोजीशन बनेगी जब मार्केट अपने ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट देगा। फिर मार्केट ने जैसे ही आपको यहाँ पे ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया, ये मोमेंटम आपके लिए था।
इस मोमेंटम का आपने उम्मीद है फायदा उठाया होगा। उसके बाद मार्केट हमारा जो अगला रेजिस्टेंस था ये प्रीवियस डे क्लोजिंग था थर्ड की, जो ये प्रीवियस डे नहीं थर्ड की डे क्लोजिंग था, मार्केट वहीं पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके रिवर्स हो गया। तो यहाँ पे समझने लायक चीजें क्या थी, पहली चीज जो मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन की वो जरूरी थी। दूसरी चीज, जब मार्केट वापस आया उसने प्रीवियस डे लो का भी, वो Previous Day High का भी ब्रेकडाउन दिया, ट्रेडिंग डे लो का भी ब्रेकडाउन दिया, लेकिन एक फॉलोअर कैंडल नहीं बना पाया। अगर किसी ने यहाँ पे ट्रेड करने की कोशिश की तो उनके एस एल हिट हुए होंगे। बेहतरीन सेटअप हमारे लिए कहाँ पे बना, जब मार्केट ने यहाँ पे ट्रेडिंग Day High का ब्रेकआउट दिया। दूसरी चीज, यहाँ पे मार्केट ने फिर से अपने Previous Day High का ब्रेकआउट दिया था, लेकिन इस सेटअप पे काम नहीं करना था। क्यों नहीं करना था वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, क्योंकि ऊपर ये इंपॉर्टेंट लेवल हो गया था, मार्केट पहले से रिटेस्ट कर चुका था और यहाँ पे टाइम स्पेंड भी कर रहा था, एक रुकावट दिखा रहा था। हो सकता था भाई देने को मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दे दिया, लेकिन हो सकता था मार्केट इस रेंज में ले जाके आपको साइडवेज कर देता। और कहीं ना कहीं अगर आप लास्ट में देखेंगे मार्केट ने इसी रेंज के बीच आपको एक साइडवेज मोमेंटम दिया है वापस आके। ये चीज़ यहाँ पे क्लियर समझ में आ रही है कि नहीं, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना। अब मैं आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूँ, वो बातें एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ जो हमने यहाँ पे डिस्कस की थी लास्ट टाइम और फिर से जो हमारे लिए जरूरी है। पहली चीज हमने क्या डिस्कस की थी कि एक ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, ये रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर सकता है, वो चीज हमें दिखाई दे रही है। हम इसे ब्रेकआउट नहीं मानते। अगर मार्केट इस तरीके से मोमेंटम गया और इस तरीके से आपको ये कैंडल दिखा रहा है तो ये एज ए रेजिस्टेंस ही कंसिडर किया जाएगा, ब्रेकआउट, ब्रेकआउट प्रॉपर तरीके से ऐसे माना जाएगा, पहली चीज। दूसरी, अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट दे भी देता है तो अभी भी हमारे पास ये रेंज है, भाई मार्केट अभी भी इस रेंज में घूमेगा जब तक 45,000 का आपको ब्रेकआउट नहीं मिलता, प्राइस ऊपर सस्टेन नहीं करता, तब तक हम नहीं उम्मीद कर सकते कि मार्केट में पॉजिटिव मोमेंटम के कंटिन्यू हो चुका है। क्योंकि हो सकता है मार्केट ने यहाँ पे ट्रैप करने की कोशिश की हो ब्रेकडाउन देके कि यहाँ से लोग सेलिंग करेंगे, लेकिन नीचे भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन यहाँ पे बैठे हुए थे कि मार्केट पहले भी यहाँ पे सपोर्ट लेके बाउंस कर चुका था, तो फिर से मार्केट उसी सपोर्ट जोन के नजदीक था। हो सकता है मार्केट ट्रैप करने की कोशिश करो। दूसरी चीज, जब तक मार्केट इस रेंज में घूमेगा तो पॉसिबिलिटी यही रहेगी ऊपर नीचे एक साइडवेज क्रिएट करने की कोशिश करेगा। यानी कि पॉजिटिव मोमेंटम हम कब उम्मीद करेंगे, जब मार्केट 45,000 का ब्रेकआउट देखिए आपको एक मोमेंटम दिखाने की कोशिश करेगा। चीजें क्लियर होगी। अब मैं आपको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूँ। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे पहले डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं, कल मैंने डिस्कशन किया था कि हमने नए चैनल पे काम करना शुरू कर दिया है और इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे आपको दूसरी वीडियो भी प्रोवाइड की जा चुकी है जो कि काफ़ी बेहतरीन टॉपिक है, habits that's are making you poor. अगर आपने नहीं देखी आप जाके देख सकते हैं।
इस चैनल का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पे हम फाइनेंस से रिलेटेड काफ़ी चीज़ें डिस्कस करेंगे जो आपकी डेली लाइफ में कहीं ना कहीं इस्तेमाल हो सकती है, आपकी लाइफ को इम्पैक्ट कर सकती है एक बेहतर डायरेक्शन में ले जाने के लिए। तो आप जाके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वापिस आते हैं हम, वहाँ पे डिस्कशन करते हैं, 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चीज़ें समझने की कोशिश करते हैं। अब हमारे लिए जरूरी क्या होगा, ये वाला जोन, ये क्या है, Previous Day High, ये क्या है हमारा प्रीवियस डे क्लोजिंग, ये क्या है हमारा प्रीवियस डे लो। कहीं ना कहीं मार्केट ने इसका ब्रेकआउट देके इस गैप को तो फिल कर दिया है, लेकिन इस चीज को नोटिस करो, ये मैंने आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे समझाई कि अभी भी हमारे लिए ये एक इंपॉर्टेंट क्या है, एक रेजिस्टेंस जोन है हमारे लिए। भले ही हमें ब्रेकआउट मिल गया हो, लेकिन ऊपर प्राइस सस्टेन नहीं कर पाया, ये चीज हमें साफ-साफ दिखाई दे रही है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखा रहा है, दोस्तों आगे डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो हमारे लिए एक तो इस वाले रेजिस्टेंस जोन का मार्केट ब्रेकआउट दे, आपको ये चीज समझनी पड़ेगी। और अगला जो रेजिस्टेंस बनेगा हमारा ये Previous Day High बनेगा। अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट देता है तो आपके लिए सेटअप भी बन सकता है, Previous Day High के ब्रेकआउट वाला सेटअप। इस सिचुएशन पे जो हमारा पहला रेजिस्टेंस जोन चलता हुआ आ रहा था, ये वाला रेजिस्टेंस जोन, इसे आपको आगे एक्सटेंड करना है। ये आपके लिए रेजिस्टेंस के रूप में एक्ट करने की इसकी पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी। अगर मार्केट इसका भी ब्रेकआउट देता है, जो 29 का डे हाई है, ये आपके लिए अगला रेजिस्टेंस जोन रहने वाला है, इसे आगे एक्सटेंड कर लेना आपको। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया, आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, इस सिचुएशन पे हम क्या फोकस करेंगे? देखो इस सिचुएशन पे ज्यादा बेहतर तो ये रहेगा, नीचे की तरफ आपके दो सपोर्ट हो गए। पहले सपोर्ट की बात करें तो आपके लिए सपोर्ट हो गया Previous Day Low का। दूसरे सपोर्ट की बात करें तो ये एक राउंड लेवल है 44,000 का। तो अब आप खुद से ही सवाल पूछो कि अगर मार्केट ने फ्लैट ओपन होकर नेगेटिव मोमेंटम दिखाया तो क्या लॉन्ग पोजीशन ली जा सकती है, या नेगेटिव साइड एग्रेसिवली पोजीशंस बनाई जा सकती है? जवाब आपके अंदर से आना चाहिए नहीं। सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग की जा सकती है कि भाई पहली स्कैल्पिंग कर ली आपने प्रीवियस डे लो पे, प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन मिला है, अगली स्कैल्पिंग कर ली आपने यहाँ पे, क्योंकि ये एक राउंड लेवल है। राउंड लेवल है तो इसका मतलब क्या रहेगा, ये कहीं ना कहीं मार्केट को रोक सकता है, बाउंस करवा सकता है। तो उससे बेहतर क्या है, उससे बेहतर आपके लिए ये रहेगा कि आप इस चीज पे फोकस करो कि मार्केट यहाँ पे क्या मोमेंटम कर रहा है, भाई ब्रेकडाउन देगा इसका या फिर बाउंस करके ऊपर की तरफ चलेगा। आपको ये सारी चीजें देखनी पड़ेगी, तभी आप मार्केट के मोमेंटम को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। यहाँ तक चीजें क्लियर होगी, आगे डिस्कशन करने की कोशिश करते हैं।
अगर मार्केट ने आपको गैप अप ओपनिंग दे दी, उस सिनेरियो पे आप क्या करेंगे? उस सिनेरियो पे आपका पूरा फोकस रहेगा Previous Day High पे। मार्केट इससे कितनी दूर आपको गैप अप ओपनिंग दे रहा है? अगर इसी के आसपास गैप अप ओपनिंग दे रहा है तो इसका मतलब शांति से बैठ जाओ और मार्केट को टाइम स्पेंड करने दो, एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करने दो, उसके बाद एंट्री करेंगे। लेकिन अगर कहीं आपको यहाँ पे गैप अप ओपनिंग दे रहा है 44,300 के अराउंड गैप अप ओपनिंग दे रहा है, ब्रेकआउट दे के ऊपर चलता है, तो पहला रेजिस्टेंस बनेगा Previous Day High, इसका ब्रेकआउट मिलता है तो ये रेजिस्टेंस जोन आपको आगे एक्सटेंड करना है, अगला रेजिस्टेंस यहाँ पे बनेगा, इसका ब्रेकआउट मिलता है तो 29 का डे हाई मैंने बताया है पॉसिबिलिटीज हो सकती है। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप डाउन ओपनिंग दे देता है, इस सिचुएशन पे आप पूरा फोकस करेंगे प्रीवियस डे लो पे। अगर मार्केट इसी के आसपास गैप डाउन ओपनिंग देके ब्रेकडाउन दे देता है, फिर से वही सवाल, क्या नेगेटिव साइड एग्रेसिवली आप पोजीशन बनाएंगे? जवाब क्या आना चाहिए? नहीं, क्योंकि नीचे एक राउंड लेवल बैठा हुआ है। स्कैल्पिंग जरूर कर लेंगे लेकिन एग्रेसिवली पोजीशन नहीं बनाएंगे। एक बेहतर पोजीशन जब मार्केट 44,000 का ब्रेकडाउन दे देगा तब हम ले सकते हैं फोर्थ के डे लो तक के मोमेंटम के लिए, क्योंकि अगले सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज वहीं पे है। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर चलने लग जाए तो पहले प्रीवियस डे क्लोजिंग का ब्रेकआउट होने देना, उसके बाद आपको पता है कि आपके लिए रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटीज कहाँ कहाँ पे हो सकती है। दोस्तों मैं आपको लास्ट में फिर से याद दिलाना चाहता हूँ कि अगर आपने इस दूसरे वाले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाइए सब्सक्राइब कीजिए इसे, क्योंकि यहाँ पे आपको काफ़ी फाइनेंशियल वीडियोस प्रोवाइड की जाएगी जो आपकी डेली लाइफ को इम्प्रूव करने में आपकी मदद करेगी। और इस वीडियो को जरूर देखना, यहाँ पे काफ़ी अच्छा कंटेंट प्रोवाइड किया गया है, habits that's are making you poor. अगर आपके अंदर भी इनमें से कोई हैबिट है तो उसे आज ही आपको चेंज करना है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.